नमस्कार दोस्तों SVP Global Textile company के क्यू के रिजल्ट आ चुके हैं और दोस्तों ये सारी अमाउंट लैक्स में है। प्रीवियस ईयर का रिजल्ट यहाँ पर मेंशन है, प्रीवियस क्वार्टर यहाँ पर और इस क्यू का रिजल्ट यहाँ पर मेंशन है। अगर हम टोटल इनकम देखें तो प्रीवियस ईयर कंपनी ने अट्ठाईस हज़ार के आसपास इनकम जनरेट की थी, जो कि अब घट के सिर्फ सात हज़ार की रेंज में रह चुके हैं। तो बहुत ही बेकार परफॉर्मेंस रही है अभी ईयर ऑन ईयर। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर देखें तो उस बेसिस पे भी गिरावट है, यहाँ पे साढ़े सात हज़ार से लगभग ये तिहत्तर सौ के आसपास, तो काफ़ी बेकार परफॉर्मेंस रही है अब की बार। और अगर हम एक्सपेंस देखें कंपनी के तो total expense previous year company के इकतीस हज़ार चार सौ के आसपास थे, जो कि अब घट के तेरह हज़ार दो सौ हो चुके हैं। और प्रीवियस क्वार्टर में लगभग चौदह हज़ार तीन सौ थे। और नीचे अगर हम नेट प्रॉफिट देखें कि कंपनी को प्रॉफिट कितना हुआ है, तो दोस्तों यहाँ पे नेट प्रॉफिट आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये कंपनी प्रॉफिट में तो नहीं है, लॉस में ही है। और लॉस भी कंपनी ने काफ़ी बढ़ा दिया अपना। यहाँ पे आप देख सकते हो दो हज़ार का जो प्रीवियस ईयर लॉस था वो अब लगभग छः हज़ार के आसपास हो चुका है। थ्री एक्स आप कह सकते हो लॉस हो चुका कंपनी का। और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी देखोगे तो प्रीवियस क्वार्टर में भी कंपनी लॉस में थी और अभी भी लॉस में है, और प्रीवियस ईयर भी कंपनी लॉस में थी। तो कंपनी की परफॉर्मेंस तो बहुत बेकार है। और नीचे ईपीएस भी नेगेटिव में है, फोर पॉइंट सिक्स सिक्स के नेगेटिव में पहुंच चुका है। तो दोस्तों ये थे कंपनी रिजल्ट। और अगर हम एक बार इसका चार्ट पैटर्न देखें, फिलहाल कंपनी का शेयर प्राइस नौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और आज के दिन एक गिरावट लगभग दो परसेंट के आसपास, आप इसको पेनी स्टॉक की कैटेगरी में बोल सकते हैं इस कंपनी को। और पाँच दिन की बात करें तो लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट और एक महीने में ग्यारह परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न और छः महीने में थर्टी सेवन परसेंट डाउन और एक साल में सेवेंटी वन परसेंट डाउन चल रहा है शेयर। और पाँच साल में भी अगर हम देखें तो सेवेंटी परसेंट के आसपास डाउन है और मैक्सिमम बारह हज़ार आठ सौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न। तो दोस्तों लॉन्ग टर्म में तो काफ़ी बढ़िया रिटर्न दिए इसने और ये रिटर्न निकल के आ रही है दो हज़ार पाँच से लेकर अभी तक, तो ठीक है। पर एक चीज़ अगर आप देखोगे दो हज़ार इक्कीस में ये अपने ऑल टाइम हाई पे थी, तो तब से लेकर अभी तक अगर हम दो हज़ार इक्कीस तक अगर हम डेटा देखें तो इस कंपनी ने लगभग लगभग दो लाख परसेंट के रिटर्न दे दिए थे, दो लाख चार हज़ार परसेंट के रिटर्न। और उसके बाद ये अब फ़िलहाल नाइन्टी परसेंट के आसपास डाउन है, नाइन्टी परसेंट से भी ज़्यादा। तो एक बार हम इसके फंडामेंटल्स देख लेते हैं कि इतनी हालत कैसे ख़राब हुई कंपनी की। तो कंपनी टेक्सटाइल का काम करती है और मार्केट कैप सिर्फ 115 करोड़ है, तो नैनो कैप कंपनी आप बोल सकते हो। तो इसमें गिरावट होगी तो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तो आम बात है नैनो कैप कंपनी में। और इसका नीचे अगर हम सेल्स देखें, सेल्स से आइडिया हो जाएगा हमें, तो 2015 में जो 37 करोड़ की सेल्स थी वो अभी फ़िलहाल 600 करोड़ के आसपास है। तो तब से लेकर अभी तक तो ग्रोथ है, पर अगर हम देखें तो 1700 करोड़, 19, 24, फिर एकदम से 1300 करोड़ और फिर 1200 करोड़ की रेंज में, और फिर अब साढ़े नौ सौ और अब सिर्फ साढ़े पाँच सौ करोड़ की रेंज में, सवा पाँच सौ। तो अभी फ़िलहाल तो गिरावट ही चल रही है पिछले कई सालों से सेल्स में। और नेट प्रॉफिट भी देखें तो जो पहले नौ करोड़ था वो तीन सौ करोड़ के लॉस में, तो प्रीवियस ईयर भी कंपनी लॉस में ही थी। स्टार्टिंग में एक बार तो काफ़ी तेज़ी से कंपनी ने ग्रो करना स्टार्ट किया था, नौ करोड़ से अट्ठारह, फिर अड़सठ, सिक्स, फिर एकदम से गिरावट फोर्टी सिक्स करोड़, फिर फिफ्टी वन करोड़, फिर ट्वेंटी फाइव करोड़, काफ़ी गिरावट, और फिर उसके बाद कुछ टाइम बाद कंपनी लॉस में आ गई। तो दोस्तों काफ़ी रिस्की कंपनी है। फिलहाल फंडामेंटल्स ऐसा कुछ ज़्यादा खास नज़र आ नहीं रहे। और ऊपर से बोरोइंग्स ढाई हज़ार करोड़ की, ये तो खैर समझ में ही बात नहीं है कि एक सौ पंद्रह करोड़ का मार्केट कैप और ढाई हज़ार की बोरोइंग, तो ये तो काफ़ी कंसर्न वाली सिचुएशन है इस कंपनी के लिए। और प्रमोटर्स की होल्डिंग 52 परसेंट है, पब्लिक के पास 47 परसेंट है, एफ के पास कुछ नहीं है, पहले था अब वो खाली करके जा चुके हैं। तो दोस्तों ये थे कंपनी फंडामेंटल्स। तो अभी इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए तो बिल्कुल नज़र नहीं आ रही है कंपनी, तो ऐसी कंपनी से आप बच के रहिए और बाकी आप अपनी स्टडी कीजिए और तभी इसमें इन्वेस्ट करने की सोचिए।